एक समय की बात है, एक छोटे से गाम में एक छोटी सी लड़की नामक आराध्या रहती थी। वह बहुत ही प्यारी और दिल से सच्ची थी। आराध्या का सपना था कि वह अपने गाम को बदल कर खुद की मिलकर बनाएं। एक दिन आराध्या ने गाव के बच्चों के साथ खेलते समय एक पुराने पेड़ के नीचे बगीचा देखा वह तैय कर लिया कि वह उस बगीचे को सजाएगी और उसे खूबसुरत बनाएगी आराध्या ने कमजोर बगीचे को नई जिंदगी देने का काम किया वह बीजबो और पौधों की देख भाल किये और बगीचा धीरे धीरे बदल गया उसके गाव के लोग हैरान थे क्योंकि उन्होंने कभी नहीं सोचा था कि वो इतना कुछ कर सकती है बगीचे की खुश्बू ने गाव के लोगों को सर्प्राइज किया और वे आराध्या की महानता की सराहना करने लगे एक दिन गाव के सर्पंच ने आराध्या से मिलकर कहा तुमने हमारे गाव को नया जीवन दिया है तुम हमारे लिए एक प्रेरणा हो हम सब को दिखा दिया कि हालात कुछ भी हो सपनों को पूरा किया जा सकता है अराध्या ने खुशी खुशी अपने गाव के लोगों की सेवा करने का काम शुरू किया उसका सपना अब गाव के सभी लोगों का सपना बन चुका था आराध्या की कहानी हमें यह सिखाती है कि आपके सपनों को पूरा करने के लिए केवल आपकी इमानदारी, महनत और उम्मीद होनी चाहिए आप किसी भी चीज को पास सकते हैं अगर आप उसके पीछे जाने के लिए तैयार है आराध्या ने यह साबित किया कि छोटी सी छवी में भी एक बड़ा सपना छुपा हो सकता है और हर कोई अपने सपनों को पूरा कर सकता है अगर वह उन पर महनत करे